हेलो फ्रेंट्स आपने अक्सर देखा होगा कि कई बार हमारे शरीर के अंदर ही बहुत सारे विशेले तत्व आ जाते हैं जिसके वज़े से हमारे शरीर अंदरूनी तौर पर बिल्कुल भी सुस्त नहीं रहता है इसलिए शायद कहा जाता है कि हमारी बाडी को क्लीनिंग की जरूरत होती है यानि की टीप क्लीनिंग की जरूरत होती है चलिया जानते है कुछ ऐसी चीजों के बारे में जो हमारी बाडी की अंदरूनी तौर पर डीप क्लीनिंग कर सकती है और हमारी शरीर से विशेले तत्व को बहार निकाल सकती है सबसे पहला और अच्छा नुस्का है शेहद और नीबू एक ग्लास पानी के अंदर शेहद और नीबू को मिक्स करके रोजाना सेवन करने से ना केवल हमारा बॉड़ी फैट कम होता है ना केवल हमारी शरीर को उर्जा मिलती है बलकि अगर हम रोजाना इसका सेवन करें तो ये हमारी बॉड़ी को अच्छे तरीके से डीप ख्लीन करके अच्छे तरीके से हमारी शरीर की सारी अशुदियों को बहार निकाल देता है अगर आप चाहें तो आप लहसून का इस्तमाल भी कर सकती है अगर आप लहसून को कच्छे तर पर खा सकती है तो आप इसे खा सकती है लेकिन अगर आप लहसून को कच्छे तर पर नहीं खा सकती है तो आप इसे अपने खाने के अंदर जरूर इस्तमाल करें लहसुन के अंदर antiseptic और antibacterial तत्व होते हैं जो शरीर से सारी इशुदियों को बाहर निकालने में सही तरीके से काम करते हैं आप चाहें तो आमला की जूस का, अलोपिरा जूस का या फिर साफ पानी का इस्तमाल कर सकते हैं पानी हमारी बोडी को detoxify करने में काफी ज्यादा मददगार है पूरे दिन के अंदर ज्यादा से ज्यादा पानी पीजे ताकि आप ज्यादा से ज्यादा अपनी बोडी की deep cleaning कर सकें आप चाहें तो हरबल, चाहें या फिर green tea का प्लियोग भी कर सकते हैं ग्रीन टी के अंदर एंटी ऑक्सिदन तत्वों की भरमार होती है जो हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए और बोडी को detox करने के लिए काफी मददकार है सो दोस्तों इस सारे tips को जरूर आजमाईए ताकि आप अपने शरीर से विशेलिक गत्वों को बाहर निकाल सकें मेरी beauty और health से related videos को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजिए